जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ दिनों से महाराष्ट्र की राजनीति में काफ़ी उथल पुथल मची हुई है। एनसीपी से पहले एनसीपी के अध्यक्ष रहे sharad pawar इस्तीफा देते हैं। उसके कुछ ही दिनों बाद वो खुद के ही इस्तीफे को खुद से ही शायद वापस ले लेते हैं, ये कहते हुए कि भाई वो अपने समर्थकों की भावनाओं को आहत नहीं कर सकते। sharad pawar के इस इस्तीफे के काफ़ी सारे मायने हैं। दरअसल sharad pawar का जो राजनीतिक घराना है वो पूरी तरीके से पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है। अब पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होने की वजह से काफ़ी सारे तिये पाचे ऐसे हैं जो कि इस परिवार को ही समझ में आते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस तरीके से sharad pawar का ये इस्तीफा Supriya Sule के लिए एक वरदान बन गया है। वहीं पर कई लोग इसको अभी तक समझ नहीं पा रहे हैं। दरअसल अगर हम लोग भारतीय राजनीति की बात करें तो उसमें sharad pawar का कद काफ़ी बड़ा है। ऐसे में sharad pawar के अध्यक्ष पद से इस्तीफे के ऐलान के बाद एनसीपी में जो तूफान मचा था वो आखिरकार उनका इस्तीफा वापस लेने से बिना किसी नुकसान के ही शांत हो गया। पवार के इस दांव ने उनके भतीजे ajit pawar को फिलहाल चित कर दिया है और बेटी Supriya Sule इस पूरे प्रकरण में पवार के बाद पार्टी नेताओं की पहली पसंद बनकर उभरी। इस पूरे प्रकरण से क्या कुछ हासिल हुआ उसमें चार चीजें तो साफ तौर पर दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले तो चार दिन चले इस पूरे एपिसोड में यह साबित हो गया कि ajit pawar NCP में भले ही बड़े और मजबूत नेता हैं, लेकिन पार्टी अब भी पूरी तरह sharad pawar पर ही निर्भर है। पवार के रहते अगर एनसीपी टूट जाती तो उनकी राजनीति की चतुर खिलाड़ी वाली छवि को जबरदस्त झटका लगता। दूसरा, ये चीज़ स्थापित हो चुकी है कि sharad pawar के बिना पार्टी का टिके रहना भी मुश्किल है, खासकर तब जब चुनाव आयोग ने पिछले दिनों ही एनसीपी का राष्ट्रीय दर्जा खत्म कर दिया है। पवार के अलावा ऐसा कोई नेता नहीं है जिसकी अन्य राज्यों में थोड़ी बहुत भी स्वीकार्यता हो। तीसरा, ये भी तय हो चुका है कि sharad pawar के बाद अगर उनका कोई सर्वमान्य उत्तराधिकारी बनता है तो वो sharad pawar की बेटी Supriya Sule होंगी, क्योंकि पार्टी के ज़्यादातर नेताओं ने sharad pawar के फैसला वापस ना लेने की कंडीशन में Supriya Sule के नाम पर सहमति जताई और राष्ट्रीय राजनीति में उनके काम को रेखांकित भी किया। सुप्रिया के बारे में पार्टी फोरम पर खुलेआम ये बात रिकॉर्ड पर कही गई। वहीं sharad pawar ने अपने एक तीर से ajit pawar को बैलेंस भी कर दिया है और Supriya Sule को अपनी पार्टी के राष्ट्रीय परिदृश्य में सबसे ऊपर ला दिया है। ajit pawar के लिए अब sharad pawar की मर्जी के खिलाफ कोई भी फैसला लेना पहले से और भी ज़्यादा मुश्किल भरा हो गया है। पवार ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी साफ कह दिया है कि अगर कोई छोड़कर जाना चाहता है तो उसे कोई रोक नहीं सकता, फिर चाहे वो कोई भी पार्टी का हो। पवार ने कहा कि मैं ये मानता हूं कि जब भी ऐसी कंडीशन पैदा होती है तो उसे बदलने के लिए पहल करना ज़रूरी होती है। वहीं राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि ajit pawar की महत्वाकांक्षाओं के चलते वर्तमान में जिस तरह की राजनीतिक चुनौती एनसीपी के सामने अचानक आ खड़ी हुई है, उसका फायदा उठाना और उसका इस्तेमाल लिटमस टेस्ट की तरह करना sharad pawar जैसे मंझे हुए धुरंधर राजनीतिक खिलाड़ी के लिए ही संभव था, खासकर तब जब वे मुंह के कैंसर की गंभीर बीमारी से ग्रस्त होकर उम्र की ढलान पर है। sharad pawar के पार्टी के अध्यक्ष पद छोड़ने की खबर राष्ट्रीय खबर इस तरह प्रचारित हुई जैसे वो सक्रिय राजनीति से संन्यास ले रहे हैं। इससे 2024 के आम चुनाव के लिए विपक्ष के साझा मोर्चा गठित करने में जुटे नेता भी काफ़ी बेचैन हो गए थे।
देश भर के तमाम विपक्षी नेता फोन करने लगे और शरद पवार से फैसले पर दोबारा विचार करने की उनको सलाह देने लगे। इस तरह से विपक्षी खेमे में एक बार फिर शरद पवार अपने महत्व को रेखांकित करने में सफल भी रहे हैं। महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी में भी अब पवार पहले से और ज़्यादा मजबूत हो गए हैं। सीधी सी बात है, पवार ने यहाँ पर कुछ किया नहीं, लेकिन बता ज़रूर दिया कि अगर वो कुछ करने जाते हैं तो कितना बड़ा वैक्यूम क्रिएट होगा और उस वैक्यूम को भर पाना, एक दो साल की बात तो छोड़ दीजिए, मुझे तो लगता है कि लंबे समय तक भर पाना काफ़ी मुश्किलों भरा होगा। लेकिन अभी के अगर हम संदर्भ में बात करें तो 2024 में भारत में बड़े चुनाव होने वाले हैं। शरद पवार उसमें एक अहम रोल प्ले करेंगे और विपक्ष को शरद पवार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी पड़ेगी। बस यहीं पर सारा का सारा गणित उलझा हुआ है कि अगर शरद पवार यहाँ पर ajit pawar को सही नहीं करते, उनको समझाते नहीं कि भाई क्या कुछ चीज़ें हैं और किस तरीके से चलेंगी, तो शायद आगे चलकर एनसीपी में एक बड़ी टकरार देखने के लिए मिल जाती। लेकिन शरद पवार के इस, इस पूरे इस्तीफे के प्रकरण ने इन पूरी चीज़ों को क्लियर कट क्लियर कर दिया है कि भैया कौन आगे रहेगा और कौन नहीं रहेगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।